दोहजार सत्रा की राहें देख रही हैं बॉलिवुट की कई बड़ी फिल्में दोहजार सत्रा में बैक टू बैक रिलीज होने वाली हैं बड़ी फिल्में तीनो खान के साथ साथ अमिताप, अक्षे, अजय, रन्बीर, शाहिद, सैफ बॉक्स ओफिस पर धमाल मचाने की तैयारी में हैं तो चलिए नजर डालते हैं उन फिल्मों पर जो हैं 2017 की मोस्ट अवेटेड फिल्में रईस एंड काबिल बॉलवुड में 2017 की शुरुवात हो रही है बड़ी टककर के साथ 25 जनवरी को बॉक्स ओफिस पर रिलीज होंगी शारुख खान की रईस और रितिक रोशन की काबिल रईस में शारुख खान शराब तसकर का रोल प्ले कर रहे हैं तो वहीं काबिल में रितिक एक ब्लाइंड मिमिकरी आर्टिस्ट के रोल में नजर आएंगे Jolly LLB 2 Jolly LLB का सीक्विल फिल्म Jolly LLB 2 भी 2017 की बड़ी फिल्मों में से एक है फिल्म में अक्शे कुमार लीड रोल में है फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है जिसे जबरदस रिस्पॉंस मिल रहा है फिल्म दस फरवरी को रिलीज होगी रंगून शाहित कपूर सैफ अली खान और कंगना रनाउत की फिल्म रंगून का भी हर किसी को है इंतजार फिल्म सेकंड वर्ल्ड वार के दौरान घटी खटनाओ पर आधारित है विशाल भारदवाज फिल्म के डारेक्टर है जो अलग तरह की फिल्मों के लिए जाने जाते हैं ऐसे में फिल्म ना केवल क्रिटिक्स को भी पसंद आएगी बलकि ओडियन्स पर भी खूब जादू चलेगा फिल्म 24 फरवरी को रिलीज होगी जग्गा जासूस रंबीर कैट का भले ही प्रेकप हो चुका हो लेकिन उनकी फिल्म का हर कोई इंतजार कर रहा है फिल्म का एक ट्रेलर रिलीज हुआ है जो बर्फी की याद दिलाती है ऐसे में जिन लोगों को फिल्म बर्फी पसंद आई थी उनका फिल्म के लिए इंतजार बढ़ गया है आपको बता दे कि फिल्म 7 अपरेल को रिलीज होगी कटपपा ने बाहुबली को क्यों मारा? इस सवाल का जवाब पिछले एक साल से पूछा जा रहा है 14 अपरेल को बाहुबली 2 रिलीज हो रही है जिसके बाद इस सवाल का जवाब मिल जाएगा और इस सवाल का जवाब मिलने के साथ बॉक्स ओफिस पर धमाका भी होगा हर किसी को उम्मीद है कि बाहुबली 2 बाहुबली की तुलना में कई बड़ी हिट होगी बजरंगी भायजान के बाद कबीर खान और सल्मान खान की जोड़ी एक बार फिर ट्यूबलाइट के साथ आ रही है फिल्म भारत चीन युद्ध पर आधारित है जिसमें एक सैनिक को चीनी लड़की से प्यार हो जाता है फिल्म में सल्मान की जोड़ी चाइनीज अक्टरेस जूजू के साथ नजर आएगी फिल्म 25 जून को रिलीज होगी डंगल में धूम मचाने के बाद आमिर खान 2017 में सीक्रेट सूपस्टार में नजर आएंगे फिल्म में आमिर काफी डिफरेंट लुक में नज़राने वाले हैं हाला कि फिल्म में आमिर का रोल बहुत बड़ा नहीं कहा जा रहा है लेकिन क्यूंकि ये आमिर की फिल्म है तो इसमें कुछ खास नहों ऐसा कैसे हो सकता है दर रिंग 2017 बॉलिवुट के किंखान के लिए काफी खास है 25 जनवरी को फिल्म रईस रिलीज होगी तो वहीं 11 अगस्त को उनकी फिल्म दर रिंग रिलीज होगी फिल्म में शारो के गाइट का रोल प्ले कर रहे हैं जिससे उसकी टूरिस्ट को प्यार हो जाता है इंतियाज अली के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म में एक अलग तरह की लव स्टोरी देखने को मिलेगी बाजे राव मस्तानी के बाद संजलीला भनसाली फिल्म पदमावती लेकर आ रहे हैं फिल्म में शाहिद रंबीर और दिपिका में लीड में होंगे फिल्म 17 नवेंबर को रिलीज होगी इन फिल्मों के अलावा भी और कई ऐसी फिल्में हैं जो 2017 में बॉक्स आफिस को हिट कर सकती हैं इन में अक्षे की रोबोट टू टॉलेट एक प्रेम का था अजय की बाद शाहों वरुन की जुड़वा शामिल है